हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आए हो कि सब बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का रेसिपी अंडा करी है, जो कि ग्रेवी एकदम लाल लाल पतला तीखा चटपटा झोर बनने वाला है, बहुत ही आसान तरीके। तो चलिए शुरू कर फ्रेंड्स, सबसे पहले अंडा उबाल लेना है और नमक डाल के उबालिएगा ताकि टूटेगा नहीं। और अंडे उबालने छीलने के बाद थोड़ा सा चम्मच से, कांटा वाला चम्मच या फिर कोई पतला चीज से उसको थोड़ा सा आप अंडे को होल कर दीजिएगा ताकि तेल में उड़ेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, तेल यहाँ पे हम सरसों के लिया और तेल गर्म होने के बाद हम सारे अंडे एक साथ डाल दिए हैं ताकि अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे। आप कढ़ाई में थोड़ा तेल फैला दोगे ना तो अंडा चिपकेगा नहीं और बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगा। फ्रेंड्स, इस तरीके से गोल्डन ब्राउन अच्छे से फ्राई करने हैं, तब भी इसका ग्रेवी टेस्टी लगेगा खाने में और अंडा भी खाने में टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से फ्राई कर लेना है और सारे अंडे को करके निकाल लिए हैं बर्तन में। देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं। और अब हम दो तीन आलू हम यहाँ पे उबाल लिए थे अंडे के साथ, तो वो हम आलू को, एक आलू को दो टुकड़ा किए थे और आलू को भी अच्छे से भाज लेना है, यानी कि अच्छे से फ्राई कर लेना है। और वही तेल में हमने लिया है जीरा और एक तेजपत्ता, एक काश्मीरी मिर्ची, कुछ खड़े मसाले लिए हैं। आप अपने पसंद के मसाले ले सकते हैं। और हमने यहाँ पे दो प्याज बारीक तरीके से काट लिए हैं और प्याज को अच्छे से भूनना है फ्रेंड्स। एकदम मस्त रेसिपी बनने वाला है, तो वीडियो के साथ बने रहिए। अगर आपको जल्दी बनाना है तो प्याज में आप नमक डाल दीजिए, प्याज जल्दी भुना के रेडी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, कितना जल्दी प्याज भुना किया है। अब यहाँ पे हम डाल दिए हैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से भून लेना है। देखिए लहसुन अदरक और प्याज अच्छे से भुना गया है। आप कुछ मसाले डालेंगे जैसे हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर, और ये तीनों मसाले अभी हम डाले हैं। ज़्यादा मसाला यहाँ पे हम नहीं डाले हैं। और ये मसाले को सारे अच्छे से भून लेना है। और अब हम डालेंगे दो तीन मिनट मसाला भूनने के बाद हमने डाल टमाटर पीस के हमने डाला है यहाँ पे मिक्सर में। तो फ्रेंड्स, दो टमाटर हम यहाँ पे ऐड किए हैं। आप अपने हिसाब से कीजिएगा, जितना परिवार के हिसाब से आप ग्रेवी बना रहे हो। लेकिन अंडा ग्रेवी बनाओगे ना तो थोड़ा गाढ़ा, थोड़ा पतला, ज्यादा ना गाढ़ा होना चाहिए ना ज्यादा पतला होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, बातों बातों में टमाटर भी अच्छे से भुना गया है। अब यहाँ पे हम ऐड कर दिए हैं जीरा आधा चम्मच और अच्छे से भून लेना है। एकदम बहुत ही अच्छे से जब मसाला भूनोगे ना, गैस को मीडियम रखिएगा, लो नहीं रखिएगा ना हाई रखिएगा, मीडियम रखिएगा, तभी मसाला अच्छे भूनिएगा, जलना नहीं चाहिए फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मसाला भूनने के बाद हम डाल दिया पानी। अब गर्म पानी भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स, नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन गर्म पानी डालोगे ना तो टेस्ट और भी अच्छा बढ़ जाती है। तो हमने यहाँ पे देखिए इतना पानी हमने दो तीन गिलास पानी ऐड कर दिया है। आपको कैसा ग्रेवी चाहिए, अगर मेरे जैसा चाहिए तब एक दर्जन अंडा में आप तीन गिलास पानी डालिएगा और दो तीन टमाटर डालिएगा।
टमाटर मीडियम है तो तीन डालिएगा, बड़ा है तो दो ही डालिएगा। तो मैंने से हमें ग्रेवी उबलने के बाद डाल दिया फ्राई किया हुआ अंडा और नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार। नमक हम पहले भी डाले थे, ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। कभी भी नमक आप चेक करके डालिएगा, recipe खराब नहीं हो जाए। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने डाल दिया सारे अंडे को और अब यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं काली मिर्च। अब हम मसाला किस टाइम पे कौन सा मसाला डाल रहे हैं, ये बात आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। आपको कोई भी बाहरी मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बस घर में जो रोज मसाला खाते हो उसी से आप लाजवाब और टेस्टी recipe रोज बनाएँगे। तो हमने काली मिर्ची के बाद हमने डाल दिया ये कसूरी मेथी डाल दिया फ्रेंड्स। अगर आपके घर पे है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आता है। तो कसूरी मेथी को हमने अभी बारिश का मौसम है तो थोड़ा हवा लग जाता है तो हमने तवे पे रोस्ट करके इसको मैस के डाला है। और अभी हम तीन से चार मिनट इसको ढक देंगे ताकि सारे मसाले का खुशबू बहुत ही अच्छा आए और सब्ज़ी भी टेस्ट बने। तो बहुत ही अच्छा टेस्टी खुशबू आ रहा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ग्रेवी की कितना मस्त बना है और कितना आसानी से बनाया हमने, कितना शॉर्टकट तरीके से आपको बना के दिखाया। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही recipe के लिए मेरा चैनल को फॉलो कीजिए और यूट्यूब पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं कोई भी recipe बनाऊं तो सबसे पहले आपके फोन में घंटी बजे और आपको पता चले Kavita Rana Recipe क्या बनाई है। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स, शेयर उनको कीजिएगा जिनको खाना खाना बहुत पसंद है, बनाने में मुश्किल होता है, मगजमारी दिखता है, तो मेरा recipe जरूर शेयर कीजिएगा क्योंकि हम हर recipe आसान तरीके से और इजी तरीके से बना के लाते हैं, शॉर्टकट तरीके से बना के लाते हैं ताकि आपको किचन में टाइम ना लगे। और एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा कि मेरा recipe आपको कितना पसंद आता है फ्रेंड्स और अंडा ग्रेवी आपको मेरा बनाया हुआ तरीका कैसा लगा। तो आप इस तरीके से जरूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और खाइए, अपना ख्याल रखिए, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ।